जब भी हम लोगों के ऊपर कोई बहुत बड़ा दुख आता है ना, तो हम लोग पूरी तरीके से टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं। ये एक साधारण सी बात है, हर एक के साथ ऐसा होता है, हर व्यक्ति टूटता है और बिखरता है, लेकिन वापस अपने आप को संभालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर हम अपने आप को नहीं संभालेंगे तो जो हमारा बिखरा हुआ हिस्सा है ना, वो कहाँ जाएगा हमें समझ ही नहीं आएगी। जैसे एक फूलदान है, वो टूट गया, कहीं पड़ा हुआ है और उसके टुकड़े जो हैं वो बिखर गए। आप अगर उसी समय उसे समेट के इकट्ठा कर देंगे उसके हिस्सों को और उसमें कुछ चिपका देंगे, कुछ लगा देंगे, और वो तो वो कहीं ना कहीं ठीक लगने लगेगा। कोई छोटे मोटे उसके टुकड़े ऐसे जो कि नहीं भी जुड़ पाएंगे तो भी किसी को शायद पता ना लगे। ऐसा कई बारी होता है, ऐसा कई लोग करते हैं कई चीज़ों के साथ। लेकिन अगर उस समय आप उस फूलदान के टुकड़ों को नहीं उठाते हैं ना और छोड़ देते हैं ना, उसके बाद तो उसके बड़े-बड़े हिस्से शायद आपके हाथ आ जाएं, लेकिन जो छोटे हिस्से हैं जो इधर-उधर गए वो पता ही नहीं चलेगा कि कहाँ गए और बाद में वो जुड़ भी नहीं पाएंगे। वैसे ही है, जब भी कोई दुख आता है तो हमें अपने दुख से तो बाहर निकलना ही है, वापस खड़ा होना ही है और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेना है। अगर हम ज़्यादा टाइम ले लेंगे ना तो जो हमारे हिस्से टूटे हैं, जो हमारे अंदर से टूटा है, वो कहीं ना कहीं इतना दूर हमसे चला जाएगा कि हम उसे दोबारा समेट के ठीक कर ही नहीं पाएंगे। तो अगर हमें पता है कि हमें ऐसा करना है तो ये भी हमें समझना है कि जब दुख आया ना तो हमने दुख से खुद को उबारना है, बाहर निकलना है और उसके बाद खुद को समेटना बहुत ज़रूरी है, वापस खड़ा होना बहुत ज़रूरी है। जीवन में बहुत बड़ी-बड़ी दुर्घटनाएं हो जाती हैं, एक्सीडेंट हो सकता है, किसी अपने की मृत्यु हो सकती है। कई लोग क्या होता है कि उस चीज़ को ही लेके जीवन भर बैठे रहते हैं। आप देखिए कुछ ऐसा हो जाता है, लोग कंटिन्यूस फिर ना वही बात रिपीट करते रहते हैं, तब ऐसा था, अब ऐसा हो गया, उसके बाद नहीं है। वो लोग लगातार उस तरीके की बातें करते हैं जो उनको वहीं रोक देती है, जो कहीं ना कहीं उनका जो वो टूटा हुआ हिस्सा है वो उनके हाथ नहीं आता है। इससे बेहतर यही है कि उस दुख से बाहर निकल के खुद को खड़े करके खुद को समेटना बहुत ज़रूरी है। नहीं समेटेंगे तो आप कहीं ना कहीं उसी ट्रॉमा में रह जाएंगे, कहीं ना कहीं उसी फील में रह जाएंगे। फिर ये फील, ये दुख हमारे अंदर एक ब्लॉकेज बना देता है, एक कुंठा बना देता है। और ऐसी कुंठा, ऐसी ब्लॉकेज हमारे अंदर जब बन जाती है ना, तो मानसिक रूप से हम कहीं ना कहीं टूटते हैं और ये चीज़ें हमें मानसिक रूप से बीमार करती हैं। और यही मानसिक जो हमारी कमजोरी है, बाद में शारीरिक किसी बीमारी, किसी परेशानी के रूप में आती है। और ये जो हमारे शरीर की जो समस्या है, बाद में हमें जीवन की किसी समस्या के रूप में मिलती है। वो नकारात्मकता हमें अपने अंदर से निकालनी बहुत ज़रूरी है, नहीं तो हम उस नकारात्मकता को जमा करके अपने जीवन में हमेशा के लिए शरीर की बीमारियाँ, मन की बीमारियाँ और जीवन की बीमारियाँ ले लेते हैं। ज़िंदगी का नाम चलना है, जीवन का नाम चलना है। जैसे पानी है, कहीं रुक जाएगा, नदी बह रही है, थोड़ा सा पानी कहीं ऐसे इकट्ठा हो गया और उस जगह फ्लो ही नहीं जा रहा है नदी के पानी का, एक तरफ वो अलग ही रह गया पानी और बाकी सारा पानी बहता जा रहा है, तो वो पानी ठीक नहीं रहेगा। वैसे ही हमने अपने दिमाग के एक हिस्से को कहीं भी ऐसे अलग नहीं कर लेना है, हमने सब कुछ फ्लो में करते रहना है। क्योंकि जहाँ हमारी एनर्जीज़ की ब्लॉकेज हुई, जहाँ हमारी ऊर्जाएँ किसी जगह नेगेटिव ऊर्जाएँ ब्लॉक हुई, पॉजिटिव तो आप ऊर्जा ब्लॉक कर लीजिए, अच्छी बात है। जहाँ आपने नेगेटिव की ऊर्जा ब्लॉक और बस वहीं कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स आई, क्योंकि ब्लॉकेज ही मेन प्रॉब्लम होती। उन कुंठाओं से, उन दुखों से हमें उबर के अपने आप को बाहर निकाल के खड़ा करके वापस पहले की तरह होना। नहीं होएंगे तो फिर वो चीज़ हमारे अंदर हमेशा के लिए वो दुख, वो परेशानी, वो टेंशन स्थिरता ले लेती है। और उस स्थिरता को अगर हमें निकालना है अपने जीवन से, तो हमें उस दुख के कुछ दिनों बाद ही कोशिश करनी पड़ेगी। बहुत सारे तरीके हैं, जैसे कि आपको जिस भी चीज़ में इंटरेस्ट है आप वापस उस चीज़ में जाइए। आप गाने सुन सकते हैं अगर आपको पसंद है तो, आपको कोई कॉमेडी सीरियल्स वीडियोस पसंद है आप वो देख सकते हैं, या आपको खुद को गाना पसंद है वो कर सकते हैं। और कुकिंग, खाना बनाना बहुत ज़्यादा बढ़िया उपाय है। आप किसी भी दुख से, किसी भी परेशानी से, डिप्रेशन से भी बाहर आ सकते हैं अगर आप खाना बनाएं खुद। बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है, क्योंकि आप क्या कर रहे हैं, किसी चीज़ को बना रहे हैं। जब आप तेल डालेंगे, मसाला डालेंगे, सब्जी डालेंगे, तो आप देखेंगे उस चीज़ को बनते हुए जो आप ग्रोथ देखते हैं, जो आप प्रोग्रेस देखते हैं, कहीं ना कहीं वो जो आपके दिमाग में एक स्थिर हो गई थी चीज़ें, एक नकारात्मकता बैठ गई थी कि ये नकारात्मकता ही सच्चाई है, ये दुख ही सच्चाई है, ये एक्सीडेंट सच्चाई है, ये डेथ सच्चाई है, वो चीज़ें निकलती है। आपका जो ध्यान है वो ग्रोथ की तरफ जाता है, नहीं जीवन की सच्चाई है आगे बढ़ना, आगे बढ़ना चाहिए। जो सब्जी अभी कच्ची थी, पकने के बाद इतनी अच्छी सब्जी बन गई, सबने खाई, इतनी स्वाद लगी, तो वो चीज़ आपको पता लगती है कि जीवन को आगे बढ़ना है, आगे जाना है। और चीज़ें आगे बढ़ते बढ़ते धीरे धीरे अपने आप ही परिवर्तित होने लग जाती हैं जब बाकी चीज़ों के साथ मिलती हैं। तो ये चीज़ें हमारे दिमाग में फीड हो जाती हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं, आप अपने इंटरेस्ट की, आपको डांस पसंद है आप वो कर सकते हैं, आपके जो अपने हैं आप उनसे बातें कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप घंटों बातें ही करते जा रहे हैं तो फिर आप एक उसी बात को आप रिपीट करेंगे, फिर आप और ट्रॉमा में जाएंगे। ज़रूरी है अपने आप को खुद अकेले टाइम देना। जैसे बातें तो आपको करनी पड़ेंगी, दुख तो बांटना ही है, लेकिन अपने किसी इंटरेस्ट के साथ खुद को टाइम देना, अपने मन को खुश करना, उन चीज़ों में लगाना जो आपको अच्छी लगती हैं, अपनी रुचि के काम करना। फिर कहीं ना कहीं आप वो जो एक ब्लॉकेज थी ना उसको क्लीन करते रहेंगे। बस वो कुंठाएँ अगर निकलने लगेंगी ना तो आप वापस उसी फॉर्म में आने लगेंगे जिस फॉर्म में आप पहले थे। हमने किसी भी कुंठा को अपने अंदर घर नहीं करने देना, क्योंकि ये कुंठाएं हमारे अवचेतन मन में इतनी गहरी जगह बना लेती है ना, वो कभी ख़त्म नहीं होती। और ये सारी चीज़ें हमारे साथ इस जन्म में तो रहती ही रहती हैं, हमारे अगले जन्म में भी जाती हैं हमारी आत्मा के साथ। जो चीज़ें, जो ज्ञान, जो बातें हमारे अवचेतन मन में है ना, वो जुड़ जाती हैं हमारी आत्मा के साथ और बीज की तरह हमेशा हमारा पीछा करती हैं। और अगले जन्म में जो हमारा रूट चक्र होएगा फिर वो इन चीज़ों से जुड़ा हुआ होता है। तो क्यों ऐसी कुंठाएँ लेनी, क्यों ऐसे दुख लेने, क्यों ऐसी परेशानी लेनी, जब हमें पता है कि ये चीज़ हमारे साथ जुड़ ही जाएगी, निकलेगी ही नहीं, तो हम ऐसी चीज़ को अपने साथ क्यों जोड़ें जब हमें पता है ये ना ख़त्म होने वाली ब्लॉकेज है, ये ना ख़त्म होने वाली नकारात्मकता है। क्योंकि दुख अगर बड़ा होगा तो कुंठाएँ होती हैं और बाहर आना है इन दुखों से, इन कुंठाओं से। हमें खुद को ही, कोई नहीं करेगा हमारे लिए, हमें खुद को सबसे पहले करना है, फिर कोई कुछ करेगा। भले कोई कुछ भी कहे कि देखो ये तो इतनी जल्दी नॉर्मल फील कर रहा है या कर रही है, कुछ भी, लेकिन हमें पता है ना कि हमें जो हमारा जीवन है हमें जीना है। हमें पता है कि हम अपनी आत्मा को अगर पीड़ित करेंगे तो हमारी आत्मा सेटिस्फाई नहीं हो पाएगी, खुश नहीं हो पाएगी। जब हमारा अंतर्मन ही खुश नहीं होगा तो फिर हम धीरे धीरे चिड़चिड़े होते रहेंगे और ये जीवन की चिड़चिड़ाहट, बेचैनी हमें असफलता देने वाली है। जब जीवन में अगर हम किसी दुख को पकड़ के रख रहे हैं, वो हमें असफलता दे रहा है, तो हम उसको क्यों पकड़ के रखें। कोई कुछ भी किसी भी तरीके की बातें करें, हमने अपनी सकारात्मकता को अपने साथ पकड़ के रखना है। हमने अपने आप को, अपने बिखरे हुए हिस्सों को वापस इकट्ठा करके जोड़ के वापस उसी फॉर्म में, उसी रूप में आना है, ताकि हम वापस अपना जीवन वैसे ही जी सकें। अगर आपके मन में पहले की आपकी कोई कुंठाएँ हैं जिनको आपने खूब अच्छे से जगह दे रखी है अपने अवचेतन मन में, तो उनको निकालिए, उन सारी की सारी कुंठाओं से बाहर आइए, उन सारी के सारे दर्दों से बाहर आइए। आप खुद को भी माफ़ कीजिए अपनी गलतियों के लिए और दूसरों को भी माफ़ कीजिए। अपनी उन तकलीफ़ों के लिए ना खुद को ब्लेम कीजिए, ना दूसरों को ब्लेम कीजिए, ना अपनी किस्मत को कीजिए और ना उस दुख को लेकर बैठ जाइए। अगर ऐसा नहीं होता तो आज ऐसा हो जाता, इस तरीके की फील से भी आपको बाहर आना पड़ेगा। बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं, तब जो मनुष्य का जीवन है वो एक रिलैक्स, एक सेटिस्फाई, एक पीसफुल हो सकता है। तो जब हमें पता है हमें क्या करना है तो हम क्यों ना करें, आज से करेंगे और अभी से ही करेंगे। ऐसे ही बहुत सारी बातें मैं आपके लिए लेकर के आती रहती हूँ, ज्योतिष के बारे में, रेकी के बारे में, वास्तु के बारे में, आपके औरे के बारे में, अंक शास्त्र के बारे में, बहुत सारी चीज़ें अगर आप सरल भाषा में सुनना चाहते हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइबर हैं तो बेल आइकन ज़रूर दबाइए और देखिए वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी है, लाइक कीजिए, बहुत सारे बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स कीजिए और बताइए आप क्या जानना चाहते हैं। इन सारी चीज़ों के साथ साथ मैं अपनी मोटिवेशनल वीडियोस भी डालती रहती हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि इन चीज़ों के साथ मोटिवेशन हम सबको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, आपको भी है और मुझे भी। आज के लिए इतना ही। मैं Ramaa Joshi, नमस्कार।